हेलो दोस्तों, this is Krishna Vashisht और आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ जहाँ पर भी होंगे अच्छे होंगे। और दोस्तों आज हम करने वाले हैं case study. जैसे कि आप सभी को पता है कि हम साइकोलॉजी यहाँ पर पढ़ रहे हैं और जो साइकोलॉजी मैं आपको पढ़ा रहा हूँ वो बेसिकली के वी एस के लेवल की है। के वी एस के तीनों लेवल यानी कि T P R T, T G T and P G T. और इसके अलावा अगर आप इन वीडियोस को वन बाय वन फॉलो करेंगे तो आपका जो सी टेट का एग्ज़ाम है यानी कि ट्वेंटी ट्वेंटी टू, ये भी काफ़ी अच्छा होगा और अच्छे से आप उसमें क्वालिफाई कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है के वी एस के अंदर 40 क्वेश्चंस आने वाले हैं साइकोलॉजी पैडागोजी से रिलेटेड, और मैं यहाँ पर सीरीज ऑफ वीडियोस बना रहा हूँ आप सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए, जिसको आप सबसे ज़्यादा प्यार कर रहे हैं। और आज के इस सेशन में हम करने वाले हैं case study. You know case study is one of the important method. ये एक मेथड है दोस्तों, और किसका मेथड है? साइकोलॉजी का मेथड है, ठीक है। और अगर आपको नहीं पता है अभी भी साइकोलॉजी क्या होती है, क्या इसके एस्पेक्ट्स होते हैं, क्या इसकी अप्रोच होती है, तो ये कोई सिक्स सेवन्थ वीडियो है। इससे पहले की वीडियोस आप ज़रूर देखना, काफ़ी इंटरेस्टिंग है, आपको काफ़ी मज़ा आएगा। तो यहाँ अगर मैं प्रीवियस वीडियो की बात करूँ तो मैंने ऑब्जर्वेशन मेथड करवाया है अभी तक, जो कि इंपॉर्टेंट है, पेपर में काफ़ी क्वेश्चन आते हैं, और एक एक्सपेरिमेंटेशन मेथड हमने कर लिया है। तो दोस्तों आज हम स्टार्ट करेंगे case study के बारे में। case study के बारे में अच्छे से पढ़ना है हमें, और इसके बाद जो मेथड मैं करवाऊंगा इसी वीडियो सेशन में वो होगा survey मेथड, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। इससे पहले मैं आपको छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, इन केस इन केस अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें। चैनल का नाम है tetsguru और यहाँ पे आपको साइकोलॉजी, चाइल्ड ग्रोथ, पैडागोजी से रिलेटेड क्वालिटेटिव वीडियोस मिलती हैं। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं without wasting your important time. सबसे पहले अगर मैं आपको बताऊं भाई case study क्या होती है, अगर मैं आपको रियल लाइफ एग्जांपल दूं तो जब आप uh, या फिर आपने देखा होगा कि क्लिनिकल रिसर्च में इस मेथड को काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है, लोगों को स्टडी करने का मेथड है, लोगों के बारे में जानने वाला मेथड है। जैसे कि हम कई बार डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर क्या हमें एक सीरीज ऑफ क्वेश्चंस वो पूछते हैं, एक सेट ऑफ क्वेश्चंस वो पूछते हैं, यानी कि वो जानने की कोशिश करते हैं क्योंकि उनको हमें हमें डायग्नोज करना है। तो डायग्नोज वो तभी कर पाएंगे जब वो अच्छे से जान पाएंगे कि भाई हमारे अंदर जो बीमारी है, हम किस बीमारी से पीड़ित हैं, ठीक है। तो जब हम उनको सिम्टम्स के बारे में बताएंगे, वो पूछेंगे हमसे कि भाई आपको कैसे फील हो रहा है, कब से वो फील हो रहा है, तो कुछ क्वेश्चंस वो पूछते हैं नॉर्मली, तो उस क्वेश्चंस के आधार पर वो हमें डायग्नोज करने की कोशिश करते हैं, वो हमारा डायग्नोसिस करते हैं, ठीक है। तो case study जो मेथड है साइकोलॉजी का, ये भी बिल्कुल वैसा ही काम करता है, बिल्कुल डिट्टो वही कॉन्सेप्ट है case study का। यहाँ पे जो you know series of questions पूछे जाते हैं बाय the other, वो हमारे you know behaviour को जानने के लिए, यानी कि हमारे जो एक्सपीरियंसेस हैं, रिलेशनशिप्स हैं, इंटरेक्शन है with others, so as to prepare profile of the person. तो इस तरीके से that's how we prepare the profile of the person. In psychology this method is called case study. ठीक है, तो आई होप कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं। In the field of psychology inquiry case study method has its own importance. अब ये इंक्वायरी case study मतलब यहाँ पे हम सीरीज ऑफ क्वेश्चंस पूछते हैं, तो भाई इंक्वायरी तो कर रहे हैं ना किसी भी पर्सन की। क्लिनिकल रिसर्च में इसका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है। In this method the main unit of analysis in the is the individual. मतलब आपने जो क्वेश्चंस करने हैं, डॉक्टर ने जो क्वेश्चंस करने हैं, वो पेशेंट से ही तो करेगा ना, इंडिविजुअल से करेंगे। किसके अबाउट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, एक्सपीरियंसेस के अबाउट पूछे जाते हैं, you know about the different context in the life. It focuses on the individuals inter you know you know interrelational patterns with significant others as well as the his personal experiences across different real life situations. ठीक है, मतलब वही घूम फिर के बात वहीं आ जाती है कि डिफरेंट लाइफ सिचुएशंस में किस तरीके से एक्सपीरियंसेस मिला हुआ है, you know family history, education life, medical history and social life. This method is very very popular in clinical psychology. ठीक है, and life span developmental psychology. ठीक है, तो ये एक इंपॉर्टेंट मेथड है और इसमें भी हम लोगों के बारे में जानते हैं, उनके बिहेवियर की स्टडी की जाती है, पैटर्न की स्टडी की जाती है। और you know this case study gives a detailed and in depth description of individual's life. We can not make a very conclusive judgement. Obvious ही बात है कि भाई है तो एक नॉर्मल मेथड से ही ना, तो हम कोई भी कंक्लूसिव जजमेंट नहीं ले सकते, बट यहाँ पर हम कुछ हद तक अंदाजा लगा सकते हैं उस पर्टिकुलर पर्सन के बारे में। ठीक है, तो ये है आपका case study मेथड, बहुत ही छोटा सा मेथड है ये और इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट हम बात करते हैं survey मेथड। survey मेथड है जैसे कि आप देख पा रहे हैं, और survey मेथड क्या है, देखो survey भी आपको, मैं आपको एक रियल लाइफ एग्जांपल देता हूँ। survey मतलब जैसे कि कोई इलेक्शन होते हैं तो न्यूज़ वाले यानी जो मीडिया वाले हैं वो एक पोल करते हैं, you know पोल कराते हैं अक्रॉस द कंट्री, अलग अलग स्टेट में कि भाई किसकी सरकार जो है उसको मेजोरिटी मिलने की संभावना है। You know मैं ये कह रहा हूँ, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि किसको मेजोरिटी मिलेगी, क्योंकि ये तो कंक्लूसिव हो जाएगा फिर। संभावना है किसकी सरकार बनने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है, तो वो एक पोल कराते हैं। I am sure अगर आप न्यूज़ मीडिया को फॉलो करते हैं या फिर आप किसी भी एजुकेशन, सॉरी एजुकेशन बोल रहा हूँ, पॉलिटिकल पार्टी को फॉलो करते हैं तो आपको पता होगा कि जब इलेक्शन होते हैं तो वो प्रोबेबिलिटी देखते हैं, तो अलग-अलग जगह पर वो पोल कराते हैं उसके हिसाब से। यानी कि पोल क्या होता है, पोल एक you know it's a kind of survey. Survey क्या होता है कि लोगों से जा जाकर पूछना कि भाई आपने किसको वोट दिया, ठीक है, और आपने उस पार्टी को क्यों वोट दिया, या फिर किसी एसएमएस के थ्रू पूछना या फिर ईमेल भेज देना, You know email के अंदर सीरीज ऑफ क्वेश्चंस भेज देना। आजकल गूगल भी सर्वे कराता है, आपने देखा होगा यूट्यूब पर you know एक सर्वे आता है, तो उस सर्वे में दो तीन मिनट का वो सर्वे होता है, तो पार्टिसिपेट करना पड़ता है, ऑप्शनल होता है, करो या मत करो, ठीक है। तो ये सर्वे होता है, ये होता क्या है, while doing this kind of activity try to seek the opinion of people on those issues, you know, to communicate their view to the government as well as to the society. For example, they conduct opinion poll during the election, जैसे कि अभी मैं बता ही रहा था आपको, so as to which political party enjoy support of the majority of the people, ठीक है। तो कंक्लूसिव नहीं होता है, जस्ट एक अंदाजा होता है, बट यहाँ पर हम लोगों की ओपिनियंस के बारे में पढ़ते हैं, यू नो, लोगों का belief and values of the people, you know, attitudes. This method is also used to test the hypothesis about the relationships of variable, especially when some incident takes place. ठीक है? Uh, for, uh, you know, example, media try to analyze the responses of the people across the country after the attack of terrorist on Mumbai. अब जैसे कि अभी you know 2009 I think 10 uh, में हुआ था मुंबई अटैक, तो उसमें uh, एक एग्जाम्पल है कि जब हमारे देश में या किसी बाहर देश में कोई टेरर अटैक होता है तो फिर वहाँ पर उस पर्टिकुलर लोकेशन पर लोगों से सर्वे किया जाता है एक साल दो साल बाद कि what they think you know after the attack, वो कैसा फील करते हैं, क्या वो सेफ फील करते हैं, क्या उनको सिक्योरिटी दी जा रही है या फिर वो अनसेफ फील कर रहे हैं। तो इस तरीके से भी कोई मीडिया चैनल या फिर कोई भी न्यू यू नो न्यूज़ कोई भी इंडिविजुअल से पर्सन यू नो क्वेश्चंस पूछ सकता है या फिर ग्रुप ऑफ द पीपल से क्वेश्चंस पूछ सकता है। यू नो एक क्वेश्चनर मेथड होता है, रिसर्च की जाती है इन चीज़ों पर, तो ये साइकोलॉजी के अंदर इसको हम सर्वे मेथड कहते हैं। तो दोस्तों आज हमने पढ़ा case study survey method. Video थोड़ा छोटा है, मैंने थोड़ा यू नो क्रिस्पी रखा है वीडियो को कि आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो ये थे हमारे मेथड, मेथड ऑफ साइकोलॉजी, जिसमें हमने ऑब्जर्वेशन तो पहले कर ही लिया है, एक्सपेरिमेंटेशन हो चुका है, case study survey मेथड मैंने यहाँ पे कवर कर लिया है। ये एक छोटी सी एक्सरसाइज है, अगर आप <coughs> सोल्व करना चाहेंगे काफ़ी अच्छी, आपकी प्रैक्टिस के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद नेक्स्ट हम वीडियो सेशन में करने वाले हैं साइकोलॉजिकल टूल्स, ठीक है, जो इस चैप्टर का थर्ड हमारा ऑब्जेक्टिव था, इसको हम कवर करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय बाय। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें। चैनल का नाम है tetsguru, ठीक है। वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। थैंक यू वेरी मच इस वीडियो सेशन को सुनने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।